नमस्कार, मैं हूं Dhanesh और स्वागत है आपका krishak india krishak bharat में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे उन गलतियों पर जिसके कारण ज़्यादातर पोल्ट्री फार्मर असफल हो जाते हैं और इन गलतियों को नए पोल्ट्री फार्मर ज़्यादातर करते हैं। दोस्तों, वैसे तो सभी पोल्ट्री फार्मर चाहे पुराने हो या नए हो, एकदम जी जान से मेहनत करते हैं, लेकिन कुछ गलतियां हैं जो हो जाती है और ज़्यादातर जो गलती है वो जानकारी के अभाव में होती है। तो चलिए जानते हैं कि वो कौन-कौन सी गलती है जो पोल्ट्री फार्मिंग के क्षेत्र में हमें असफल कर सकती है और उन गलतियों को अगर हम ना करें तो हमें सफल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दोस्तों, सबसे पहला जो गलती है वो है अपने सेट को डिसइंफेक्टेड नहीं करना। देसी मुर्गी पालन में ज़्यादातर जो फार्मर हैं वो 100, 200 या तो 500 ऐसा मुर्गी पालन करते हैं, तो डिसइंफेक्टेड को ज़्यादा महत्व नहीं देते हैं और यही चीज़ आगे चल करके उनके मुर्गियों को बीमार कर देती है। तो दोस्तों, अगर आप अच्छी तरह से पोल्ट्री फार्मिंग करना चाहते हैं, अपने मुर्गियों को बीमारी से दूर रखना चाहते हैं, तो अपने शेड में फार्मलिन का छिड़काव करें। फार्मलिन का छिड़काव आपको पर्दे को नीचे गिरा करके आ, कम से कम अगर पिछले बैच में कोई बीमारी नहीं है तो 20% फार्मलिन का घोल बनाना है और अगर पिछले बैच में कुछ बीमारी था तो उसमें आपको 40 से 60% तक फार्मलिन का घोल आपको बना करके छिड़काव उसका करना है। इससे आपके शेड में जितने भी बैक्टीरिया वायरस हैं वो नष्ट हो जाएंगे। और फार्मेलिन का छिड़काव करने के बाद 3 दिन तक पर्दा को ऊपर नहीं उठाना है, यानी कि पूरा पैक रहेगा आपका शेड। और जैसे ही 3 दिन होता है आप पर्दा को खोल सकते हैं, हवा का आना जाना एक बार हो जाए। और फार्मेलिन छिड़काव करने के 10 से 12 दिन के बाद आपको फिर से नया जो चूजा आप डालेंगे उसको डालना है। दोस्तों, फार्मेलिन का घोल बनाने का जो सूत्र है, उसका तरीका है, वो अगला वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि मैं अभी बोल रहा हूँ 3%, 5% या 20% आपको फार्मेलिन का घोल छिड़काव करना है, तो उसको कैसे बनाया जाता है ये कंप्लीट जानकारी आपको कल के वीडियो में मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़े रहिए ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस न हो। दोस्तों, अगर आप फार्मेलिन का छिड़काव नहीं करना चाहते या नहीं कर सकते तो कम से कम आप चूना का छिड़काव अपने सेट पर ज़रूर करें। खास करके अगर नमी है तो चूना का छिड़काव ज़रूर करें। चूना नमी को सोख लेता है और आपके मुर्गियों को एक अच्छा वातावरण देता है, बैक्टीरिया रहित वातावरण आपको देता है। दोस्तों, अगला जो गलती है वो है ब्रूडिंग एरिया को गोलाकार नहीं करना। ये गलती आपको कई फार्मरों को करते हुए देखने को मिल जाएगा। तो साथियों, अगर आप गोलाकार नहीं करते, कोना वाला अगर आप ब्रूडिंग एरिया बनाते हैं तो आपके जो छोटे-छोटे चूजे हैं वो कोने में इकट्ठा हो जाते हैं और एक के ऊपर एक चढ़ करके नीचे वाला जो चूजा है वो दब करके मर जाता है। आपको रोज़ दो चार दो चार ऐसे मरे हुए मिलेंगे, लेकिन अगर एक दिन में 2 या 3 मरते हैं तो आप उसको सीरियसली नहीं लेते हैं।
लेकिन वही 10 से 15 दिन बाद कितना हो जाएगा आप सोच सकते हैं। फिर उस दिन हमें समझ में आता है कि हमने क्या गलती किया है। दोस्तों, अगला जो गलती है टेम्परेचर का कम ज़्यादा रखना, ये भी बहुत बड़ा गलती है। अगर आप टेम्परेचर को कभी 35 तो कभी 28 तो कभी 30 रखते हैं तो इससे आपके चूजे लंगड़े होंगे। और अगर आपने टेम्परेचर को एकदम लो रखा तो आपके चूजों को सर्दी होगी और आगे चलकर वही सीआरडी का रूप ले सकता है। तो टेम्परेचर को फर्स्ट सप्ताह में कम से कम 33 से 36 के बीच में रखें ताकि आपके चूजे को एक अच्छा माहौल मिल पाए और वो अच्छी तरह से ग्रोथ कर पाए। दोस्तों, नए फार्मर जो है वो जानकारी के अभाव में अपने चूजों को एक बंद कमरा में रख देते हैं, तो यहीं पे गलती हो जाता है। वो सोचते हैं कि बंद कमरा में रखेंगे तो इनको जो है ठंडी नहीं लगेगी, लेकिन अगर आप बंद कमरा में पालते हैं तो वहाँ पर आपके मुर्गियों को पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं मिलेगा और जो अमोनिया गैस बनेगा वो बाहर नहीं जा पाएगा, तो इससे भी आपके मुर्गियाँ, आपके चूजे बीमार पड़ेंगे। याद रखें, आप जब भी चूजे अपने सेट पे डालते हैं तो पर्याप्त मात्रा में वेंटिलेशन की व्यवस्था होनी चाहिए। दोस्तों, अलग-अलग एज के और अलग-अलग ब्रीड के चूजों को एक साथ डालना भी एक गलती है। अगर आप कोई एग्रेसिव और साधारण यानी कि एक सीधा साधा नस्ल को एक साथ डाल देते हैं तो वो जो एग्रेसिव है आपके सीधे साधे नस्ल के मुर्गे को बहुत ज़्यादा घायल कर देगा और अक्सर वो पीछे मारता है तो पीछे जब खून निकलना स्टार्ट हो जाएगा तो आपके सेट में जितने भी मुर्गे मुर्गियाँ हैं वो फिर उसको मारना स्टार्ट कर देंगी, यानी कि जहाँ पे खून निकला है उसी जगह को फिर से नोचना स्टार्ट कर देंगी। तो एक दिन ऐसा होगा कि आपके मुर्गे को नोच नोच के नोच नोच के वो पूरे खा जाएंगे, आपके मुर्गे का मृत्यु हो जाएगा। तो इसलिए आप एग्रेसिव या तो बड़ा छोटा एज के मुर्गे को न डालें। दोस्तों, बड़ा और छोटा एज के चूजे को एक साथ डालने से नुकसान ये भी होता है कि आपके जो छोटे चूजे हैं वो हमेशा डरे डरे सहमे सहमे रहते हैं, तो वो सही तरीक़ा से दाना भी नहीं खा पाते और इसलिए उनका वज़न भी सही तरीक़ा से नहीं बढ़ पाता। दोस्तों, नए पोल्ट्री फार्मर एक और गलती करते हैं, वो है थोड़ा मोड़ा जो बीमारी का लक्षण दिखता है उसको इग्नोर कर देते हैं और वही आगे चल करके बड़ा रूप ले लेता है। तो इसलिए आप थोड़ा सा भी आपका मुर्गी जैसे छींकता है या तो फिर कुछ लंगड़ापन दिखता है एक दो मुर्गी में, तो उसको आप इग्नोर न करें, उसका आप तुरंत इलाज करें। दोस्तों, नए पोल्ट्री फार्मरों को एक और समस्या देखने को मिलती है, वो है वो तो भरपूर मात्रा में दाना देते रहते हैं, बराबर मात्रा में उनको मेडिसिन भी चलाते रहते हैं, लेकिन उनके मुर्गी का वज़न नहीं बढ़ता है। और अगर आप उसको ठीक ढंग से एनालाइज करेंगे तो उनके बीट में छोटा-छोटा कीड़ा आपको देखने को मिलेगा। तो यही कारण होता है आपके मुर्गियों के पेट में कीड़ा होता है।
जो कि वो मुर्गी दाना खा रही है उसमें से आधा पोषक तत्व को वो कीड़ा खा जाता है और आधा आपके मुर्गी को मिलता है। तो आप ऐसे में उसको जितना भी विटामिन दीजिए, जितना भी अच्छा दाना दीजिए, उससे वज़न बढ़ने वाला नहीं है। तो दोस्तों इसके लिए आपको अपने मुर्गी का डिवॉर्मिंग करना है और डिवॉर्मिंग कैसे करना है इसके लिए चैनल पर वीडियो है और उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा, तो वहां से भी आप जा कर के देख सकते हैं। और आप जब डिवॉर्मिंग कर लेंगे तो आपके मुर्गी का जो वेट है वो बराबर बढ़ेगा और जो भी दाना खाएगी उसके शरीर में वो लगेगा। दोस्तों अगला जो हम गलती करते हैं जो असफल होने का कारण होता है वो है दाना की बर्बादी। अभी वर्तमान में दाना का रेट इतना ज़्यादा बढ़ा हुआ है, आप लोगों को मालूम ही होगा, और उसका हम बर्बादी करेंगे तो हमें वो बहुत ज़्यादा नुकसान देने वाला है। तो इसलिए आप अपने मुर्गे को उतना ही दाना दें वो जितना दिन भर में खा सके। अगर आपके मुर्गा एक दिन में 100 ग्राम खाता है तो उसको 200-300 ग्राम बिल्कुल भी मत दें, उसको इधर उधर वो बिखेरेगा और आपको नुकसान पहुंचेगा। तो दोस्तों आप दाना का बिल्कुल एकदम मैनेजमेंट करके चलें, क्योंकि अगर आप दाना सोचिए जितना चिक्स का रेट है उससे ज़्यादा दाना का रेट है, तो दाना कितना इम्पोर्टेंट है ये आप सोच सकते हैं। दोस्तों शुरुआती दिनों में हम एक गलती और कर देते हैं, वो है मेल फीमेल में से मेल मेल को सेल कर देना, और फिर लास्ट में फीमेल बच जाती है, फिर उसका कोई ग्राहक नहीं मिल पाता और वो फिर इतना ज़्यादा दाना खाती है कि हमें अपना फार्मिंग बंद करना पड़ता है। तो दोस्तों इस चीज़ का आप एकदम ख़ास तौर से ध्यान देंगे। आप जब भी मुर्गी पालते हैं तो आप एक निश्चित संख्या में मुर्गी और मुर्गी दोनों का सेलिंग करेंगे। जैसे कि आपके पास कोई 10 नग मुर्गा मुर्गी लेने आया तो उसमें से आप 5 मुर्गा और 5 मुर्गी दीजिए, या तो 6 मुर्गी 4 मुर्गा दीजिए। ऐसा आप एक रेशो बना के रखिए ताकि एक साथ दोनों ख़त्म हो। और अगर मुर्गा मुर्गा ही देते जाएंगे तो लास्ट टाइम मुर्गी मुर्गी ही बच जाएगी, जिसका कोई ख़रीदार नहीं होगा, और दाना खा खा करके आपको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा देगी और आप कम रेट में फिर उसको सेल करके अपना बोरिया बिस्तर समेट के मुर्गी पालन का काम बंद कर देंगे। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखेंगे, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों सबसे लास्ट और इम्पोर्टेंट पॉइंट, और जिसको बोल बोल करके मैं भी इरिटेट होने लगा हूँ, तो दोस्तों मार्केटिंग वो चीज़ है जो कि आपको सफल और असफल दोनों करती है। तो अगर आप पहली बार poultry farming करना चाहते हैं या तो पहला बैच आपने डाला हुआ है तो अपने मार्केट में एक बार घूम लीजिए और रेट पता लगा लीजिए। और अगर आप चूजा अभी नहीं डाले हैं, डालने वाले हैं, तो आप अपने मार्केट में पता लगाइए कि किस ब्रीड का ज़्यादा डिमांड है और किस में मुझे मार्केटिंग में कम मेहनत करना पड़ेगा, उस हिसाब से ब्रीड का चयन कीजिए। तो दोस्तों ये तो थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा।
और इसी तरह से poultry farming से रिलेटेड वीडियो हम अपने chainal पर लाते रहते हैं। और अगर आप भी poultry farming में intrest रखते हैं तो hamare chainal को subscribe कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी दबा लीजिए, ताकि जब भी हम वीडियो डालें सबसे पहले उसका notification आप तक पहुंचे। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।